दोस्तों UNIT और MEASUREMENT से हम लोग यहाँ कुछ ट्रिक्स को जानने वाले हैं कि उसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। ये दोस्तों ALP के पर्पज़ से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए होने वाला है, क्योंकि यूनिट्स और MEASUREMENT से आपके ALP CBT 2 exam में कुछ क्वेश्चंस आने वाले हैं, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को बताऊंगा और उसको कैसे सॉल्व करेंगे यूनिट्स के बारे में यहाँ हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ देख पा रहे हैं कि मैंने एक लिखा हुआ है क डम डसम, ठीक है, क डम डसम, और इसको मैंने मार्क किया हुआ है 1 2 3 4 5 6 7, जिसमें मेरा क जो है वो मेरा किलोमीटर से इंडिकेट कर रहा है, ह जो है ये मेरा हेक्टोमीटर से इंडिकेट कर रहा है, ड जो है ये मेरा डेकामीटर से इंडिकेट कर रहा है, एम जो है ये मेरा मीटर से इंडिकेट कर रहा है, ड जो है वो मेरा डेसीमीटर से इंडिकेट कर रहा है, 100 जो है वो मेरा सेंटीमीटर से इंडिकेट कर रहा है, और एम जो है वो मेरा मिलीमीटर से इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ मैंने ये सब चीज़ को देख लिया। अब दोस्तों मान लीजिए कि मेरे पास यहाँ क्वेश्चंस आता है, ठीक है, क्वेश्चंस आपके पास क्या आता है कि एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं। क्या है क्वेश्चंस, एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं। अब देखिए मेरा किलोमीटर कहाँ पर है, मेरा किलोमीटर यहाँ पर है, ठीक है, किलोमीटर मेरा यहाँ पर है। तो क को हमको ढाप लेना है। क को ढाप लेने के बाद मुझसे क्या पूछा जा रहा है, एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं। अब मुझे मीटर के पास जाना है, तो मीटर मेरा पहला, दूसरा, तीसरा, तीसरा पे मेरा यहाँ पर मीटर है, ठीक है। मतलब हम लिख सकते हैं कि one into ten to the power कितना पे है, एक दो तीसरा पे, तो टेन टू द पावर थ्री, मतलब एक किलोमीटर में मेरा one into ten to the power three metre होगा, ठीक है। उसी प्रकार दूसरा जो मेरा क्वेश्चन है यहाँ पर है कि एक किलोमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं। अब देखिए किलोमीटर मेरा यहाँ पर है, ठीक है, किलोमीटर को हमको फिर से ढाप लेना है और सेंटीमीटर के पास मुझे जाना है, तो 1 2 3 4 5 में मेरा सेंटीमीटर है, तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं कि one into ten to the power five, मतलब एक किलोमीटर में मेरा ten to the power five centimetre होता है। उसी प्रकार हम लोग तीसरे प्रश्न में जाते हैं कि एक हेक्टोमीटर में कितने सेंटीमीटर होती है, ठीक है। अब हम लोग हेक्टोमीटर पे जाते हैं, तो हेक्टोमीटर यहाँ पर मेरा ये है, ठीक है। इसमें दोस्तों हम लोग क्या हो रहा है कि मेरा इसमें लेफ्ट टू राइट हम लोग जा रहे हैं, मतलब ऐसे हम लोग जा रहे हैं, ठीक है। इसमें हम लोग जाएंगे तो पावर जो मेरा होगा वो मेरा पॉजिटिव में होगा। अगर हम लोग इधर से आते हैं, मतलब अगर हम राइट से लेफ्ट आते हैं तो पावर मेरा नेगेटिव होगा। मैं आपको इसमें बता रहा हूँ अभी, ठीक है। अब मेरा प्रश्न है कि एक हेक्टोमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं। अब हेक्टोमीटर को हमको ढाप लेना और सेंटीमीटर के पास मुझे जाना है, तो 1 2 3 4, तो one into ten to the power four, एक हेक्टोमीटर में मेरा ten to the power four centimetre होता है। अब देखिए एक डेकामीटर में कितने एम एम होते हैं। अब मुझे डेकामीटर के पास जाना, तो डेकामीटर मेरा ये है, डेकामीटर को ढाप लेना है और मुझे क्या पूछा जा रहा है कि कितने मिलीमीटर होते हैं, तो 1 2 3 4, तो one into ten to the power four मेरा मिलीमीटर होगा, ठीक है। उसी प्रकार मेरा पांचवा प्रश्न है कि एक मिलीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं। अब देखिए ये प्रश्न मेरा क्या हो रहा है कि ये मेरा अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है, मतलब ये मेरा राइट टू लेफ्ट में जा रहा है। अब देखिए एक मिलीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं। अब देखिए मिलीमीटर मेरा यहाँ पर है, अब सेंटीमीटर मेरा यहाँ पर है, ठीक है। तो मिलीमीटर, मिलीमीटर को ढाप लेना और सेंटीमीटर कहाँ मेरा कहाँ है, एक के पास, मतलब छः के स्थान पर मेरा सेंटीमीटर है। तो यहाँ हम लिख सकते हैं कि one into ten to the power minus one, ठीक है, सेंटीमीटर होगा, क्योंकि हम लोग राइट से लेफ्ट की ओर आ रहे हैं इसलिए हम लोग का जो है वो माइनस में हम लोग लगा रहे हैं। उसी प्रकार एक मिलीमीटर में कितना किलोमीटर होता है। अब देखिए एक मिलीमीटर यहाँ हम लोग ढाप लेंगे और किलोमीटर के पास जाना तो एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तो वैसे हम लोग लिख लेंगे कि one into ten to the power minus छः किलोमीटर होगा। उसी प्रकार एक मीटर में कितना किलोमीटर होगा। अब देखिए एक मीटर, मीटर मेरा कहाँ पर है, मीटर मेरा यहाँ पर है, मीटर को हमको ढाप लेना है और किलोमीटर के पास जाना है तो एक दो तीन, मतलब मेरा जो आंसर हो जाएगा वो तो one into ten to the power minus three kilometre. उसी प्रकार मेरा लास्ट प्रश्न है कि एक हेक्टोमीटर में कितना डेसीमीटर होता है। तो एक हेक्टोमीटर, एक हेक्टोमीटर को हमको यहाँ पर ढाप लेना है और डेसीमीटर पूछ रहा तो एक दो तीन, मतलब one into ten to the power कितना था, एक हेक्टोमीटर। हेक्टोमीटर मेरा कहाँ पर है, हेक्टोमीटर और डेसीमीटर एक दो तीसरा पे, तो ten to the power three decimetre यहाँ मेरा हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग बहुत से UNIT को सॉल्व कर सकते हैं, उसका MEASUREMENT क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग देखें क्या कि अगर मुझे लेफ्ट टू अगर हम राइट जा रहे हैं, मतलब ऐसे अगर जा रहे हैं तो मेरा साइन जो होगा पावर का वो मेरा पॉजिटिव में होगा। अगर हम राइट से लेफ्ट आ रहे हैं तो साइन मेरा क्या होगा, नेगेटिव में आ जाएगा। उसी प्रकार आपको बहुत सारे इसमें आप क्वेश्चंस बना सकते हैं कि एक हेक्टोमीटर बराबर कितना मीटर होता है, कितना डेकामीटर होता है, कितना डेसीमीटर होता है, कितना सेंटीमीटर होता है, कितने मिलीमीटर होता है। उसी प्रकार एक डेसीमीटर में आपका कितना मीटर होगा, कितना डेकामीटर होगा, कितना हेक्टोमीटर होगा, ठीक है। तो अगर हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो मेरा पॉजिटिव पावर होगा और अगर हम राइट से लेफ्ट आते हैं तो मेरा नेगेटिव पावर होगा, ठीक है। तो दोस्तों ये ट्रिक बहुत ही उपयोगी है आपके लिए A L P C B T two के EXAM के पर्पज से, ठीक है। तो अगर ये आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ।